ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। ब्रेक पर जाने से पहले हम अभिमन्यु जी बात कर रहे थे OCD के सर्कल के बारे में कि आपने अभी तक ये सर्कल समझ लिया और बड़ी खुशी की बात है कि आपने ब्रेक में बहुत अच्छा कार्य भी किया है।
जी सर।
आपके मन में बहुत सारे सवाल भी आए थे, उन सवालों ने आपके मन में बहुत सारा कंफ्यूजन भी पैदा किया, लेकिन आपने उन सवालों को लिखा और मुझे बताया, इसके लिए आपका धन्यवाद।
जी।
तो कैसे कैसे सवाल आपके मन में आए वो एक बार आप दोहरा दीजिए और उनका सभी का जो उत्तर है वो इसी में मिलता जाएगा।
जी सर।
तो क्या क्या सवाल आए वो एक बार बोल दीजिए।
सर पहला सवाल मन में ये आ रहा था, <clears throat> मैं जब पेशाब करने जाता हूँ जो छींटे पड़ गए बाल्टी पे या फिर मग पे, तो क्या उससे कुछ समस्या हो जाएगी?
हाँ बिल्कुल। एक अगला सवाल क्या आया?
अभी भी मतलब स्पर्म गंदा ही लग रहा है। और उसके बाद बार बार ध्यान वो पेशाब और उसमें निकलने वाले स्पर्म की ओर जा रहा है।
हाँ।
क्या सीमेंट पानी से हाथ धोने से साफ हो जाएगा?
हम्म
मन में हमेशा गलत विचार कैसे बचेंगे?
हम्म
अगर हम जानबूझ के स्पर्म को कहीं लगा दें और उसे कोई छू ले तो क्या मैं पाप कर दिया?
हम्म
हमेशा मन में किसी को देख के मन में गलत विचार का आना।
हम्म
उसके बाद सर पैर को छूने से भी डर लगता है कि मतलब खुजली कर लिए तो पैर में पेशाब का छींटा पड़ा होगा तो फिर गंदा हो जाएगा, फिर हाथ धोना पड़ेगा।
हम्म अच्छा। हाँ हाँ। हम्म।
और अगर हाथ पैंट पे लग गया पॉकेट के पास तो उस पर डर लगता, घबराहट होने लगती है कि कहीं लग गया होगा तो फिर कुछ छुएंगे तो गंदा हो जाएगा। और उसके बाद सर मैं पॉकेट में फ़ोन वोन रखने में दिक्कत होती है। जीन्स पैंट पहने हुए आगे पॉकेट में हाथ डाल के बहुत दिक्कत होती है, मतलब लगता है कि ऐसा कि लग गया होगा उसमें तो मोबाइल गंदा हो गया होगा, तो कोई दूसरा छुएगा तो वो गंदा हो जाएगा।
हाँ जी
और उसके बाद सर मतलब कुछ कुछ समय पे सैनिटाइजर से मतलब हाथ साफ कर लेने के बाद लगता है कि हाथ साफ हो गया, थोड़ी तसल्ली में शांति मिल जाती है। ये सवाल है सर।
जी। आपके मन में बहुत से सवाल आए, आपने ईमानदारी से इन्हें लिखा और बताया, इसके लिए आपका शुक्रिया।
जी।
और अब समय है इन सवालों के जवाब का, तो आपको जवाब इसी के माध्यम से मिल जाएगा। मैं एक एक सवाल को जवाब नहीं देने वाला, मैं जवाब आपको देने वाला हूं, क्योंकि आपके अगर सवाल को जवाब दिया तो सवाल नए नए और उठ जाएंगे, सवालों का अंत नहीं आएगा।
जी।
इसलिए मैं आपको जवाब दे रहा हूं, उसके बाद आपके मन में सवाल उठना ही बंद हो जाएगा। असली इलाज है सवाल का न उठना, न कि सवाल का जवाब मिलना।
जी सर।
क्या समझे?
मतलब असली इलाज उसका यही है कि सवाल ना आए मन में।
हाँ, क्योंकि जवाब एक सवाल का ढूंढ लोगे नए 10 पैदा हो जाएंगे।
जी।
ऐसे तो हम जवाब ही ढूंढते रहेंगे। इसीलिए हम वहां पर वार करेंगे जहां से सवाल उठ रहे हैं कि हमारे मन में ये सवाल उठते ही क्यों हैं, ये ढूंढेंगे कि आपके मन में आखिर ऐसे सवाल क्यों आए।
जी।
ठीक है, तो उसके बाद फिर सवाल आना बंद हो जाएगा।
जी।
तो अब आप <clears throat> मेरे साथ चलते चलिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। इतनी चीजें आपको समझ आ गई है।
जी।
फिर से मैं एक बार दोहरा देता हूं। सबसे पहले ट्रिगर कि आप वॉशरूम करने जाओ, पेशाब करने जाओ, लिंग के हाथ लग जाए, कुछ भी हो जाए, वो है ट्रिगर। उसके बाद विचार आपके मन में आएगा, शक आएगा, वहम आएगा। इसे वहम भी कहते हैं, शक भी कहते हैं। वो विचार क्या है कि वीर्य गंदा है, हाथ गंदा है, हाथ पर लगा है, ये विचार आपके मन में आएगा और बार बार आएगा और फंस जाएगा, फंस जाएगा दिमाग के अंदर, ब्लॉक हो गया, ये विचार अब निकलेगा नहीं।
आए।
और इसी विचार की वजह से आपके अंदर फ्यूचर से रिलेटेड डर और खतरे का भाव पैदा हो जाएगा कि फ्यूचर में कुछ हो जाएगा।
जी।
सबसे बड़ा जो <clears throat> डर आता है पाप का आता है कि आप पाप कर दोगे, पापी हो जाओगे, कहीं वीर्य को लगा दिया, कहीं वीर्य वाले हाथ लगा दिए तो आप पापी हो गए और आपकी वजह से कोई गंदा हो गया तो वो भी पाप आपको लगेगा कि आपने किसी को गंदा किया है, ये पाप भी आपको लगने वाला है।
जी। जी।
तो ये विचार, ये जो डर है, ये आपको फिर कंपल्शन करने के लिए मजबूर करता है। आप इस डर को निकालने के लिए सबसे पहले डूइंग करते हैं, धोते हैं, साफ सफाई करते हैं, और साफ सफाई से जब अक जाते हैं तो अवॉइडेंस की सोचते हैं। अवॉइडेंस में आप पानी पीना, खाना पीना कम कर देते हैं ताकि पेशाब कम आए, वॉशरूम में कम जाना पड़े, तो इस झंझट से ही बचा जा सकता है।
जी।
और इसके साथ हमने ये जाना कि डी जो है वो इलाज नहीं है, वो बीमारी है। कि आप जितना ज्यादा डूइंग करेंगे उससे आप और फंसेंगे, जितना ज्यादा आप अवॉइड करेंगे उससे भी फंसते जाएंगे। तो इसका प्रयोग कर करके ही तो आज तक फंसे हो, तो अब इसका प्रयोग बंद करना है। कैसे करना है वो अब जानते हैं। जैसे आपकी दिशा क्या है, डी से ए को ठीक करना। आप क्या करते हो, डी से सी को ठीक करने की कोशिश करते हो। भी कंपल्सन करके, डूइंग करके आप सी में जो खतरा है उसे आप कम करने की कोशिश करते हो। ऐसा है भी जो सी में खतरा पैदा हो गया पाप का, गंदगी का, उसे हटाने के लिए आप डूइंग करते हो, डी से सी को ठीक करते हो।
जी।
लेकिन डी से सी ठीक नहीं होता, वो और ज्यादा गहरा हो जाता है।
क्योंकि ये खतरा जो है पाप का, ये असली खतरा है या नकली खतरा है?
आप तो यही आप ही बताएंगे।
हाँ, ये मैं बताऊंगा।
जी।
लेकिन देखिए, ये खतरा बिल्कुल नकली था, ये असली खतरा था ही नहीं, ये नकली है, 0.000% नकली है। इसमें पाप कभी लगता ही नहीं है, क्योंकि वीर्य कभी गंदा होता ही नहीं है।
जी।
जब वीर्य ही गंदा नहीं है तो पाप कैसे लग जाएगा? पाप का आपके मन में जो विचार आया है ये पकड़ाया गया है। अब देखिए, आप हिंदू धर्म में पैदा हुए हैं, अगर आप <clears throat> ईसाई धर्म में पैदा हो जाते तो क्या फिजिकल रिलेशन मल्टीपल बनाना आपको गलत लगता?
जी सर। नहीं।
क्या गाय खाना पाप लगता?
नहीं।
नहीं लगता, पुण्य लगता ना।
जी सर।
लेकिन आप हिंदू धर्म में हैं तो गाय के बारे में तो, मांस के बारे में तो सोचना ही पाप के बराबर है, क्योंकि हमारा धार्मिक प्रवेश ही ऐसा है।
जी। जी सर।
और फिजिकल रिलेशन, जैसे कोई शादीशुदा है तो दूसरे से बनाना तो पाप माना जाता है, क्योंकि हमारा धर्म ऐसा कहता है।
जी। जी।
अगर आप अंग्रेजों के होते तो कोई दिक्कत थी?
नहीं।
तो इसका मतलब पाप पुण्य का जो फैसला है वो धर्म कर रहा है कि क्या पाप क्या पुण्य।
जी।
एक धर्म में एक चीज पाप हो सकती है, दूसरे धर्म में वही चीज पुण्य है।
पुण्य।
इस्लाम धर्म में मांस खाना पुण्य ही है, लेकिन हिंदू धर्म में पाप है।
पुण्य।
क्या समझे?
जी सर, मतलब एक धर्म में वही चीज पाप है और दूसरे में वही चीज पुण्य हो जाए।
हाँ, तो इसका मतलब
धर्म के हिसाब से पाप और पुण्य डिसाइड है।
हाँ, डिसाइड धर्म कर रहा है, लेकिन असली में नहीं है।
जी।
असली में जो पाप पुण्य है वो है ही अलग। पाप पुण्य अलग दशा है, उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन जो धर्म ने जो सिखाया वो पाप पुण्य नहीं है। उन्होंने अपनी धारणाएं, मान्यताएं आपको पकड़ाई हैं। जो ब्राह्मण है वो तो कहेगा भाई मंदिर न जाना पाप है, मूर्ति को तोड़ना पाप है। लेकिन जो आर्य समाजी हैं, आर्य समाज भी तो है ना, हाँ, वो कहेंगे कि मूर्ति को तोड़ना तो पुण्य है, वो तो तोड़ देते हैं, मूर्ति पूजा करना पाप है।
जी।
तो एक उनके लिए जो पाप है हमारे लिए पुण्य है, उनके लिए जो पुण्य है दूसरे के लिए पाप है।
पाप।
तो पाप पुण्य की एक यूनिवर्सल डेफिनेशन तो हुई नहीं, ये तो धर्म विशेष हो गई, हो गई ना।
नहीं। जी।
तो हमारे धर्म में, हिंदू धर्म में शराब पीना पाप है, लेकिन ईसाई धर्म में तो शराब पीना पुण्य है।
पुण्य।
अब देखिए, चलो हिंदू धर्म में ही मान लेते हैं, जो यहाँ रहते हैं उनके लिए हो सकता है शराब पीना पाप हो, लेकिन जो बॉर्डर पर फौजी हैं, देश के रक्षक हैं, ठंड में रहते हैं, उनके लिए शराब पीना पाप है, ओ पुण्य है, क्योंकि अगर वो शराब नहीं पिएंगे तो जिंदा नहीं बचेंगे।
जी। हम्म।
वहां तो लड़कियां सारे जो ठंडे इलाकों में रहते हैं वो तो सारे वाइन पीते हैं ना, तो उनके लिए तो वो जीवन रक्षक है, दवाई है ना, तो वो पुण्य है।
जी। जी।
लेकिन हमारे लिए वो पाप माना जाता है, ऐसा है ना।
जी।
अब आपके लिए मेरे लिए कहते ना किसी को मारना पाप है, लेकिन फौजी के लिए मारना तो पुण्य है।
जी।
तो पाप पुण्य फिर किसे कहेंगे, क्या समझे?
वही सर कि अलग अलग कंडीशन में अलग अलग इसका डेफिनेशन।
अलग अलग होता है, हाँ डेफिनेशन है।
जी।
तो आपने, आपको जो कहा गया, जो वीडियो आपने देखा, क्या वीडियो देखा था, क्या बताया था पाप?
वही सर कि जो स्पर्म होता है निकलता है वो बहुत ही गंदा होता है, मतलब कहीं लग जाए तो गंदगी फैल जाती है।
हाँ हाँ
और तुम मतलब ऐसा कि तुम उसका भी बोल नहीं सकते, गंदगी फैला दी है सबको, ऐसा कुछ था वीडियो में।
हाँ। तो उससे किसी ने पूछा कि तू क्या उगा था या आसमान से टपका था? वो खुद भी तो वीर्य की पैदाइश है।
जी।
अगर उसके बाप के वीर्य नहीं निकलता तो क्या उस जैसा बेहुदा इंसान पैदा होता?
नहीं।
तो उसके बाप ने पाप किया था कि उसकी मां के साथ संबंध बनाए, तब जाकर के उस जैसा एक पाप फैलाने वाला इंसान पैदा हुआ।
जी। जी।
क्या समझे?
वही कि वो खुद ही गलत था वो।
हाँ, खुद गलत था, वो भी तो वीर्य से ही पैदा हुआ है।
जी। जी।
उसके बाप के अंदर वीर्य नहीं होता तो
नहीं पैदा होता।
नहीं पैदा होता, तो फिर वो वीर्य को गंदा कह रहा है, तो इसका मतलब वो खुद ही गंदा है ना।
जी।
हाँ, तो उसके कहने से वीर्य तो गंदा नहीं होगा।
नहीं।
तो जो इंसान ही गंदा है, भी इंसान को नॉलेज ही नहीं है, उसके कहने से सच्चाई क्या बदलेगी?
नहीं।
आज से सदियों पहले ये माना जाता था कि धरती तो स्थिर है और सूरज घूम रहा है, तो क्या सूरज घूम रहा था उस समय?
नहीं।
हाँ, तो एक व्यक्ति ने ये कहा कि भाई सूरज तो स्थिर है, धरती घूम रही है, तो उसको मार दिया या उसको यातनाएं दी।
जी।
तो क्या उसके कहने से सच्चाई बदल गई? या एक बंदे ने सच्चाई को पहचाना, करोड़ों लोग झूठे थे, तो क्या जिस पक्ष में ज्यादा लोग हों उससे सच्चाई बदलेगी?
नहीं।
भीड़ के मानने से क्या सच झूठ में बदलता है? लेकिन आज मानते हैं ना, बाइबल में भी लिखा था कि सूरज ही घूमता है, धरती नहीं घूमती है।
जी।
तो धर्म जो कहता है वो झूठ ही है ना। अपने हिंदू धर्म की बात लगा लो, वो तो भूकंप को क्या कहते हैं कि भाई वो शिव के बैल नंदी पर धरती टिकी, वो सींग बदलता है, भूकंप आते हैं। हद हो गया।
<chuckles>
<laughs> तो बताओ ये बात सच है?
नहीं।
आप साइंस के स्टूडेंट हो तो बताओ फिर वो धर्म की बात को सच मानोगे?
जी जी। नहीं, वो तो प्लेट्स होते हैं अंदर, धरती के अंदर।
हाँ, तो प्लेट्स के कारण टूटने से भूकंप आता है, तो फिर नंदी का क्या कहाँ आ गया अभी?
हाँ। हम्म,
तो आप भी कुछ लगा लो, शेषनाग पर धरती टिकी है तो अभी वो स्पेस एक्स है, या आप अब वीडियो देखते हैं अभी धरती घूम रही है ना स्पेस के अंदर घूम रही है सूरज के इर्द गिर्द, तो बताओ फिर शेषनाग क्यों नहीं दिखाई देता?
हम्म, जी जी। जी जी। हम्म,
<laughs> है? फिर जब धरती शेषनाग पर टिकी है तो शेषनाग किस पर टिका है?
ये भी एक सवाल ही है।
तो बताओ फिर धर्म की उस बेहूदगी बातों को आप सच मानोगे?
नहीं।
तो जो धार्मिक व्यक्ति या कोई भी व्यक्ति कहता है कि वीर्य गंदा है, तो उन बातों को कोई सच माना जा सकता है?
नहीं।
और अपने धर्म में तो इतना कूड़ा करकट है कि भाई मछली के मुंह में वीर्य चला गया और मछली के बच्चा पैदा हो गया, बकरी के आदमी पैदा हो गया, आदमी के बकरी पैदा हो गई, हद हो गई भाई। <laughs> मैंने ये देखो ग्रंथ, धार्मिक ग्रंथ ऐसे ही नहीं रख रखे, इतने अलमारी भरी हुई है, सब में पंडितों ने बकवास करी हुई है, कोई सिर पैर नहीं है।
<chuckles> जी।
तो जिन बातों को हम सच मान रहे हैं वो तो है ही काल्पनिक बातें।
जी।
तो बताओ
वही सब इसमें सब भ्रम और सब फैलाया गया है।
तो पाप क्या हुआ? हाँ, भ्रम था ना। देखो पाप पुण्य हर इंसान के अनुसार तय होता है ना, हर इंसान के लिए पाप पुण्य के मायने अलग हैं।
जी।
अब पाप होता किसी को मारना तो भगवान कृष्ण ने कितने मारे, फिर भी पूजा होती है, क्योंकि उन्होंने धर्म की रक्षा के लिए मारे, मानवता के लिए।
जी।
जो फौजी है वो हमें बचाने के लिए मारता है तो पुण्य, अगर वो अपनी भड़ास निकालने के लिए मारे तो पाप हो जाएगा।
पाप।
तो पाप पुण्य है, पाप पुण्य का फैसला इसलिए होता है कि किसी काम को करने के पीछे उसकी मंशा क्या थी, उसकी इंटेंशन क्या थी।
जी।
हाँ, अब कोई चोरी करता है और उस चोरी से लाखों लोगों का जीवन बचता है तो वो चोरी करना पुण्य हुआ है पाप हुआ?
पुण्य।
और अगर कोई अमृत पिला दे किसी गुंडे को, किसी राक्षस को, तो वो जीवन दान देना भी क्या हो गया?
पाप।
पाप हो गया ना। तो किसी को बचाना भी पाप हो सकता है। एक बार ऐसा हुआ कि हिटलर था या जो कुख्यात हुआ था ऐसा सैनिक, उसी के विषय में मैंने पढ़ा था, हो सकता है कोई और हो, तो वो कुएं में गिर गया और मरने वाला था, तो किसी ने उसको बचा दिया, लेकिन वो बच तो गया, लेकिन उसने बाद में लाखों लोगों को मार दिया।
जी। मार।
तो उसको बचाना क्या हो गया?
पाप।
पाप हो गया ना। तो इसीलिए किसी को जीवन दान दे भी दें लेकिन वो इंसान गलत हो तो फिर वो पाप माना जाएगा। और सही बंदे को बचाना, झूठ बोल के बचाना पड़ जाए तो भी वो पुण्य है।
पुण्य।
अब क्या समझे?
वही पाप और पुण्य के अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग डेफिनेशन मतलब है।
हाँ, तो अगर वीर्य गंदा होता तो महाभारत की बात करते हैं। महाभारत में अर्जुन, द्रोण, अर्जुन, कर्ण और जितने भी पांडव है वो किससे पैदा हुए थे? किसके वीर्य से पैदा हुए? क्या वो अपने पिता की असली औलाद थे? नहीं थे ना।
नहीं।
लेकिन वो पैदा हुए तो वो आज भी महान है ना पांडव।
जी।
देखिए, गलत कुछ भी नहीं होता। वीर्य गलत होता तो फिर वो ये महाभारत ही नहीं बन पाती।
जी।
बताइए। और जिस से हमारा उद्गम हुआ, जिससे हम बने, एक फल है, आप फल देखते हो, क्या उस फल का बीज कभी गंदा होता है?
नहीं।
किसी बीज को आपने गंदा माना है?
नहीं।
आप जो सब्जियां खाते हो उसके बीज गंदे हैं?
नहीं।
नहीं है। तो फिर इंसान का बीज गंदा हो सकता है?
नहीं।
तो वीर्य तो बीज ही है ना, उसमें हजारों लाखों शुक्राणु हैं, उसी से तो मानव शरीर बनता है, तो वो गंदा कैसे हुआ?
जी।
अगर आपके माता पिता या मेरे माता पिता वीर्य को गंदा मानते और वीर्य बाहर ही फेंकते रहते तो क्या हम जैसे नमूने दुनिया में आते?
नहीं।
तो बताओ, तो फिर बताओ,
ये तो पवित्र हुआ, सबसे साफ वही हुआ।
उससे साफ कोई वस्तु नहीं है।
जी।
वीर्य में क्या है कि प्रोटीन है, वो निकलेगा, गाढ़ा है, और कुछ देर उसको हवा में रखो, वो एकदम पारदर्शी हो जाएगा और कुछ देर बाद में उड़ जाएगा। तो वो प्रोटीन होता है सारा, सूख जाता है कुछ ही समय में। आपने हाथ पर ले लिया, अभी गाढ़ा सा होगा, सफेद सा, लेकिन कुछ देर बाद में उसका रंग बदल जाएगा, पारदर्शी हो जाएगा, बिल्कुल एकदम शीशे की तरह, और उसके कुछ देर बाद में वो उड़ जाएगा।
जी।
वो गंदा है ही नहीं। और वीर्य देखो, बहुत सी अपने भारत में तो चलो औरतें ऐसी नहीं है कि उनके धार्मिक विश्वास बहुत गलत बने होते हैं, बहुत सी औरतें वीर्य को पीती भी हैं। अगर गंदा होता तो वो फिर औरत ही गंदी होगी।
जी।
तो वो बताइए, उसके मन में अगर गंदगी का विचार नहीं है तो वो पी जाती है ना, उसके लिए हो सकता है वो डाइट हो। और वीर्य हमारे अंदर बनता है तो वो ऐसा थोड़ी ना गंदा बनेगा। कोई शरीर चीज गंदी बनाती है? कोई आप गंदी चीज पैदा कर सकते हैं? तो शरीर ने बनाया, शरीर की क्रियाओं ने बनाया ना अपने आप।
जी।
आप आंसू को गंदा मानते हैं?
नहीं।
उसी खाने पीने से तो आंसू बनता है। लार को गंदा मानते हैं?
नहीं।
तो उसी खाने पीने से लार बनी। क्या खून को गंदा मानते हैं?
नहीं।
उसी खाने पीने से तो खून बना और उसी से वीर्य बना, तो वीर्य गंदा कैसे हो गया?
किसी के कह देने से, वीडियो देख लेने से क्या वीर्य गंदा हो जाएगा?
नहीं।
तो आपने उस एक वीडियो वाले गधे की बात को ही सच मान लिया, ये तो गलत बात है।
जी।
क्या समझे?
इसमें सारा बातें गलत बताई थी और वो बस मन में वहम डाल रहा था कि गंदा है, उसको खुद ही पता नहीं था कि वो सबसे पवित्र चीज वही है।
हाँ हाँ, सबसे पवित्र देखो शिवलिंग, शिव के तो लिंग की हम पूजा करते हैं, तो उसी से वो किस लिए करते हैं? वो प्रतीक है कि भाई लिंग से ही तो सब कुछ बना है।
जी।
और जो उस पर दूध चढ़ाया जाता है वो किसका प्रतीक है? वीर्य का ही तो प्रतीक है। वीर्य कि सारी दुनिया उसी से बनी है, लेकिन आपको तो पता ही नहीं था ना। हाँ, तो शिव का लिंग ही तो है वो पत्थर जो काला सा होता है, और क्या है वो? अब क्या समझ रहे हो अभिमन्यु, बताओ रियलिटी से बताओ भी, आपकी धारणा कितनी क्लियर हुई कितनी नहीं हुई?
इस समझ में आ रहा है सर कि वीर्य जो होता है बहुत ही शुद्ध चीज होता है, क्योंकि हमारा हमसे उससे हमारा जीवन मिला है और वो सबसे पवित्र हुआ इसके हिसाब से तो देखा जाए तो।
हाँ हाँ, सबसे दुनिया में पवित्र वही है, क्योंकि दुनिया का आधार वही है ना।
जी।
किसी चीज का आधार कभी गंदा हो सकता है?
नहीं।
जब आधार ही गंदा, अगर वीर्य गंदा होता तो इंसान ही गंदा हो गया ना, सारे लोग ही फिर गंदे होते। कोई साफ हुआ कौन? जो भगवान है वो भी तो उसी वीर्य से बने। अब कृष्ण का भी तो जन्म हुआ था, राम भी जन्मे थे, वो भी तो अपने माता पिता के वीर्य से ही बने थे। या वो वही महाभारत की तरह भाई कोई मछली से आ गया, कोई आसमान से टूट गया, किसी ने ऐसे देख लिया, वो गर्भवती हो गई, वो बच्चा हो गया, ऐसे बच्चे हो जाते हैं।
नहीं।
<laughs> वो इसमें तो हो जाते हैं किताबों में तो, या टीवी सीरियलों में। रियलिटी में ऐसे नहीं होते। रियलिटी में वीर्य से ही बच्चा पैदा होता है, किसी देखने से सूंघने से कुछ नहीं होता।
जी।
तो जिन देवताओं की आप पूजा करते हो वो सारे वीर्य से ही तो बने।
जी।
बिना वीर्य के कौन पैदा हुआ है?
कोई
तो कोई नहीं। फिर बताओ आपकी नजरों में फिर साफ कौन है?
सब लोग साफ हुए क्या?
अगर साफ हुए तो फिर आप गंदे कैसे हुए? <laughs> हैं? दो बातें हो सकती है, तो या तो सारी दुनिया ही गंदी है या फिर सारी दुनिया साफ है। अगर साफ है तो फिर आप गंदे नहीं हो, अगर सारी दुनिया गंदी है तो फिर मान लेते हैं आप गंदे हुए। तो
ऐसा लगता है सर कि सारी दुनिया साफ, मैं गंदा हूँ।
आप गंदे अलग कैसे? जो दुनिया पर नियम लागू होते हैं वो आप पर लागू होते हैं या आप पर अलग होंगे?
नहीं, वही सर।
तो फिर आप गंदे कैसे हुए, इसका जवाब दो। क्योंकि आपके पास गंदगी वाला डेटा है और कुछ भी नहीं है। आपके पास गंदगी से संबंधित गलत जानकारी है और कुछ भी नहीं है।
अगर वो वीडियो ना दिखाया होता तो, अगर आप उस वीडियो को ना देखे होते तो
नॉर्मल होते सर।
नॉर्मल होते। तो इसका मतलब वो वीडियो वाला वीडियो नहीं गड़बड़ की है, वो जानकारी नहीं गड़बड़ की है। आपने अपने आप को मान लिया, आपने सच मान लिया था और कुछ भी नहीं। झूठ को सच माना था, ये झूठ है, पाप हो जाना, इसी को आपने सच माना है बस। क्या समझे?
ठीक है, वही मतलब जो भी कुछ था वो सब गलत था। अब जो सही है वो यही है कि सबसे पवित्र चीज तो वीर्य ही है।
हाँ, तो अब कैसा फील कर रहे हो?
अब सब बढ़िया फील हो रहा है।
ठीक हो गए?
जी।
अरे आपने इतना जल्दी ठीक हो गए तो मेरा क्या होगा? अब आप पापा को जाके कह दोगे पापा मैं ठीक हो गया, पापा कहेंगे चलो निकलो शाम को ही।
<chuckles>
मैं कहूंगा अभी मेरी फीस, कहते जी फीस तो आधा ही दिन लगाया है, तो मेरा नुकसान हो जाएगा।
<chuckles>
<laughs> इतना जल्दी ठीक नहीं होना है, ठीक तो 2 दिन में होना है, 2 दिन तो मैं पक्का लगाऊंगा।
जी।
जल्दी ठीक हो गए तो भाई मेरा नुकसान है।
<chuckles>
देख लो अभिमन्यु जी, क्या आप मेरा नुकसान चाहते हो?
नहीं।
तो फिर इतना जल्दी ठीक नहीं होना है, <laughs> 2 दिन तो लगाना ही है।
<chuckles> नहीं।
आप सारी और चीजें समझेंगे। अभी तो मैंने दिमाग से खाली की है, अभी तो वीर्य को आप देखोगे, छुओगे, मैं और दयाराम जी साथ हैं, वो रिकॉर्डिंग में नहीं आएंगी चीजें। जब वीर्य निकालेंगे तो वो चीजें रिकॉर्डिंग में नहीं आएगी, वो अलग से निकालेंगे, वीर्य हाथ में लेंगे तब, वो दिखा नहीं सकते ना पब्लिकली, क्योंकि आपको ठीक करने के लिए मैं वो सब कुछ करता हूं जो कोई नहीं कर सकता।
जी।
मेरा उद्देश्य एक ही है, आपको ठीक करना, आपके दिमाग से वीर्य की गंदगी निकालना। अब मेरे लिए और कुछ भी लक्ष्य नहीं है, एक ही लक्ष्य है हमारे लिए।
जी।
तो इसके लिए वीर्य को हाथ में भी लेके दिखाएंगे, पहले हम लेंगे, <laughs> पहले हम वीर्य हाथ में लेंगे, फिर तो आप ले लोगे।
जी।
हम वीर्य को मैं हाथ में लेके सामने, ऐसा नहीं भी बातों से ही, वीर्य रियल में लेंगे। अरे भाई जो चीज सच है वो सच ही है। अब आपको क्योंकि मन में आ सकता है ना यार ये बातें तो बता देता लेकिन इसने लिया ही नहीं, तो आधा मन में रह सकता है ना।
जी।
अब मैंने ले लिया, सारी चीजें छू ली, अब हम उसी चीज को छू रहे हैं, मोबाइल को भी छू लूंगा, मोबाइल पे भी वीर्य लगाया और उसी हाथ से पानी पी लेंगे, उसी हाथ से खाना खा लेंगे वीर्य वाले, हम दोनों खा के दिखाएंगे, आप देखोगे, फिर आप एक बार कर दोगे, एक बार करते ही आप ठीक हो जाओगे, फिर तो नहीं है।
जी। हम्म।
<laughs> तो एक्सपोजर अल्टीमेट लेवल तक होता है, जहां तक एक्सपोजर किया जा सकता है करके दिखाएंगे।
जी।
अब क्या समझ रहे
जी, अब लगता है सही हो जाएंगे पूरे।
हो जाएंगे ना?
जी।
Very good. तो ये पाप के बारे में क्लियर हो गया कि पाप वो नहीं था जो आप सोच रहे थे।
जी।
पाप वो है जिसमें आप गलत इंटेंशन से किसी का बुरा करते हैं। आप जाकर के किसी का पैर तोड़ दो और कह दो कि इसने गाली निकाली थी, वो गलत है ना।
हाँ, किसी का चोरी कर लो अपने स्वार्थ के लिए, वो पाप है। अगर आपने चोरी की लेकिन किसी की फीस भर दी या 10 लोगों को जीवन दान दे दिया तो वो पाप नहीं है। पाप और पुण्य का फैसला होता है कि आपके कर्म के पीछे की मंशा क्या थी, इंटेंशन क्या थी। इतना समझ गए?
जी।
कोई कर्म पाप पुण्य नहीं है, कर्म के पीछे का मकसद तय करेगा कि पाप क्या है पुण्य क्या है। हाँ हाँ बोलो।
वही सर कि पाप और पुण्य तो डिसाइड होगा कर्म से ही, कर्म के पीछे एक मकसद।
कर्म के पीछे के उद्देश्य से, कर्म से नहीं।
जी।
कर्म तो देखेंगे तो लग सकता है यार इसने तो बहुत गलत किया, लेकिन इसके पीछे इसका मंशा क्या थी, इसने ये कर्म क्यों किया, उससे तय होगा।
जी।
हाँ, अब एक लड़की है जो मर रही है, उसकी प्यास कोई बुझा दे और चला जाए, तो उस बंदे ने गलत किया या सही किया?
सही की।
सही किया। और कोई जबरदस्ती अपनी प्यास के लिए लड़की का इस्तेमाल कर दे तो वो क्या हुआ?
गलत।
गलत हुआ, बलात्कार हो गया ना, हो गया ना। तो अब बताओ, तो संबंध तो दोनों ही सूरतों में बने, एक सूरत में पुण्य हो गया और एक सूरत में पाप हो गया।
पाप।
तो आप कहोगे कि संबंध बनाना ही गलत है, तो फिर तो गड़बड़ हो जाएगी ना। क्या समझे?
यही मतलब कहीं वही चीज पाप है तो कहीं पुण्य है, कंडीशन के हिसाब
हाँ, कंडीशन के परिस्थितियों के हिसाब से परिस्थितियां तय करेगी कि सही क्या है गलत क्या है। एक ही परिस्थिति में वो पुण्य हो सकता है, दूसरी परिस्थिति में वो पाप हो सकता है।
से। जी।
<laughs> तो पाप पुण्य की यूनिवर्सल डेफिनेशन नहीं है, ये समय स्थान के हिसाब से बदलती रहती है। बस इतनी बात याद रखो। तो आज से कंफ्यूजन क्लियर।
जी।
<laughs> ये बहुत ऊंची बात मैंने बताई है। ये वीडियो आप बार बार सुनना, बार बार रिपीट करना, लिखना भी। ये वीडियो का इतना फायदा है कि आप, मैंने जो इतनी ऊंची बात बताई है, ये 2-3 बार सुनने से समझ में आएगी। क्या समझे?
नहीं सर कि सब जो था मन, मेरे मन में सब भ्रम था।
बिल्कुल रॉन्ग डाटा, कचरा भरा था सालों ने वीडियो, जिसका भी वीडियो देखा उस साले की ऐसी तैसी तो हम करेंगे कैथार्सिस में, उसको भी लाइन पर लेकर आएंगे। ठीक है, तो ये पाप का क्लियर हुआ, वीर्य गंदा होता है ये भी क्लियर हुआ। मतलब जो आपका ये नुकसान था वो नकली था, ये जो गंदगी वाला डर था वो ही नकली था, भी आपकी वजह से कुछ हो ही नहीं रहा था। अब बताओ, किसी आपकी वजह से कुछ हुआ आज तक? तो आपने सोच लिया कि मेरी वजह से कोई गंदा हो जाएगा, आपकी वजह से कैसे कोई गंदा हो जा सकता है? दूसरे सोचते हैं भी हमारी वजह से कुछ हो जाएगा, कुछ तो हाथ भी नहीं धोते, तो उनकी वजह से आप गंदे हुए कभी?
जी।
तो फिर आपकी वजह से दूसरे कैसे हो जाएंगे? सबका अपना अपना कर्म है ना, हर इंसान कर्मों के अनुसार फल पाता है, तो आपके कर्मों के फल दूसरे कैसे पालेंगे?
जी।
तो ये तो प्रकृति का नियम ही बदल जाएगा ना कि आपकी वजह से कोई गंदा हो गया, तो फिर तो प्रकृति के नियम भंग हो जाएंगे कि आप हो गए कर्ता, आप तो विश्वविधाता हो गए ना, कि आप जो करेंगे उससे दूसरों के जीवन में इफेक्ट आएगा।
हम्म। हम्म।
और फिर परमात्मा का नियम तो ये कहता है कि मेरी मर्जी के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता, इसका मतलब आप पत्ता हिला सकते हैं।
हम्म।
ये क्या हुआ बताओ?
मतलब मेरे कर्म से कोई दूसरे का डिसाइड नहीं हुआ कि वो।
ना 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 ना, आपके कर्म से कुछ होता ही नहीं है। अब जो वेश्याएं हैं वो तो पता नहीं कितने मेल का वीर्य लेते होंगी, तो क्या वो गंदी हुई
नहीं।
है? बहुत से लोग वेश्याओं से शादी भी तो करते हैं, वेश्या भी तो उतने ही सम्मान और उतनी आदर की भागीदार होती है ना। कि जैसे महात्मा बुद्ध के जीवन का एक उदाहरण है, एक पंडित रहता था, मंदिर में पूजा किया करता था, और सामने ही एक वेश्यालय था, उसमें एक वेश्या रहा करती थी। तो दोनों ही अपना अपना कर्म करते थे। तो मरने के बाद वेश्या को स्वर्ग मिला और पंडित को नरक मिला। क्यों? शारीरिक कर्मों से हमें लगता है कि पंडित को स्वर्ग मिलना चाहिए था और वेश्या को नरक, लेकिन हुआ उल्टा। क्यों? क्योंकि फिर बुद्ध से किसी ने पूछा तो बुद्ध ने बताया कि जो पंडित था ना वो साला हरामी, वो सारा दिन यही सोचता रहता था, मैं यहाँ घंटा बजाता रहता हूँ, वेश्या नजारे ले रही है, वेश्या के पास लोग आ रहे हैं, वो नजारे ले रहे हैं, मैं यहाँ घंटा बजाता रहता हूँ, वो लोग मजे लूट रहे हैं। तो हमेशा वो उसी के बारे में सोचता रहता था, तो वो तो मन से ही गंदा हो गया ना।
जी।
तो कर्म तो वो पूजा पाठ घंटा बजा रहा था, लेकिन मन से क्या कर रहा था? असली तो कर्म मन से होते हैं ना, शरीर से कोई कर्म नहीं होता। कर्म करने की सत्ता मन को है, मन से वो कर्म गलत कर रहा था तो नरक मिला। अब वेश्या शरीर से चाहे किसी के साथ संबंध बना रही थी, लेकिन मन से यही सोचती थी, वाह जी वाह, सामने मंदिर है, भगवान को प्रणाम करती और हमेशा कहती कि पंडित जी तो रात दिन भगवान के दरबार में रहते हैं, मेरे भाग्य में ही भगवान नहीं है। लेकिन उसके दिल में भगवान थे, वो दिल से मन से शुद्ध थी ना, तो उसको स्वर्ग मिला। मन से असली कर्म होते हैं, ना कि शरीर से। क्या समझे?
असली जो करता है वो मन ही है।
हाँ, तो बताओ, तो आप किसी के बारे में कैसे सोच सकते हो कि मेरे कर्मों से दूसरों का जीवन बदल रहा है? आपके कर्मों से तो सिर्फ आपका ही जीवन बदलता है ना, दूसरों के जीवन में कैसे आपकी वजह से कौन कैसे गंदा हो सकता है?
जी।
आज तक आपके मम्मी पापा या इतने रिश्तेदारों ने कहा कि भाई अभिमन्यु हम तेरी वजह से गंदे हो गए, ये तो आपकी सोच है, हैं?
नहीं। यहाँ तक कि भाई भी बोलते रहते हैं सब कि अब हम लोग सोच ही नहीं रहे हैं कि तुम मतलब गंदे हो या फिर तुम कुछ गंदगी छू दिए, तुम क्यों सोच रहे हो ऐसा?
हाँ हाँ, तो इसका मतलब हमारी सोच में ही फॉल्ट है।
जी।
ये तो हमारी सोच की गड़बड़ी थी, गंदगी का तो लेना देना ही नहीं है, पाप पुण्य से तो लेना देना, ये तो सोच की बीमारी है, ये तो गलत सोच के कारण है, पाप पुण्य तो असली में है ही नहीं। क्या समझे?
पाप पुण्य तो असली में कर्म के ऊपर, जो पीछे की मानसिकता उसके ऊपर।
हाँ, तो ये तो आपकी दिमागी गड़बड़ी के कारण था ना, रॉन्ग सोच, गलत सोच रहे थे आप। ये तो सोच में फॉल्ट है, इसलिए ऐसा लग रहा है। रियलिटी में तो ऐसा कुछ होता ही नहीं, रियलिटी में तो कोई गंदा होता ही नहीं, रियलिटी में तो आपके सोचने से आपकी वजह से कोई गंदा होता ही नहीं।
जी।
जब रियल में होता ही नहीं है तो फिर आपको धोने की और ये इतना झंझट करने की क्या आवश्यकता थी? जब रियल में कुछ हो ही नहीं रहा तो फिर बताइए सॉल्यूशन की जरूरत ही क्या है? जब आपको पता लग गया भी सामने कोई खतरा है ही नहीं, सामने शेर नहीं है, तो फिर बेवजह भागने की या बंदूक तान के ऐसे करने की जरूरत है?
जी।
है? और अगर भ्रम हो जाए कि शेर है शेर है तो आप लगे रहोगे, जब पता लग जाए अरे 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 भ्रम था तो आप सही हो गए ना। तो ये तो खतरा ही नकली था, तो फिर ये पंगा लेने की क्या जरूरत थी इतनी?
जी।
तो आज से आप फिर ऐसे हाथ रखोगे, ऐसे पैरों पर पानी गिराओगे, या वो वॉशरूम में लगे रहोगे? क्योंकि ये खतरा ही नकली है। <laughs>
जी।
क्या समझे?
कुछ गंदा है ही नहीं,
है ही नहीं, तो फिर इतने दिन क्यों किया?
अभी तक गंदा लग रहा था।
अब चलो इतने दिन किया वो माफ, क्योंकि वो अज्ञानता में किया, उस समय आपको जानकारी नहीं, लेकिन आज तो जानकारी है, आज करोगे तो पाप हो जाएगा।
जी। हाँ।
तो आप पाप करना चाहोगे तो फिर चलें वीर्य हाथ लगा लें, सो जाओगे वैसे ही,
नहीं, अभी तो नहीं था, डर।
हैं? डर का तो सामना करना है, लेकिन कितने परसेंट लगता है कि मैं हो गया ओके,
40-50% तो सही लगा।
बस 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 बहुत है, अभी तो आधी बात की है, अभी तो इलाज पे और आएंगे, अभी तो मैंने ये क्लियर ही किया है।
इसके साथ और उस राक्षस को कैसे मारना है वो भी तो जानेंगे। ये तो बातें बहुत सी चलनी है, ये एक फॉर्मेट से ही आप ठीक हो जाओगे। ठीक है, तो अभी तक सी क्लियर?
जी।
तो आप जो डी से धोने से सी को ठीक कर रहे थे या इसको और ज्यादा मजबूत कर रहे थे?
और ज़्यादा उसको बढ़ा।
हाँ, अवॉइड करने से, धोने से तो ये अनुमानित खतरा असली लगने लग जाता है। जो नकली खतरा था वो असली नजर आता है डी से। आप जितना धोगे, अवॉइड करोगे, उससे ये नकली खतरा असली बढ़ जाएगा, असली बन जाएगा। क्या समझे?
वही मतलब जितना आप धोएंगे, जितना सफाई रखेंगे, उससे ज़्यादा खतरा और बढ़ता जाएगा।
हाँ, खतरा असली होता जाएगा।
जी।
खतरा तो रियलिटी में तो है ही नहीं, लेकिन ये नकली खतरा ही और बढ़ता जाएगा, नकली खतरा ही असली प्रतीत होता जाएगा। ये समझ जाओ। ये बात खाने बैठ गई क्या?
जी। खतरा है ही नहीं वो, जब वो शुद्ध ही है, तो अगर हाथ धोएंगे उससे तो और खतरा बढ़ता ही जाएगा, तो मतलब असली लगने लगेगा वो खतरा।
हाँ हाँ हाँ, असली लगने लगेगा। इसीलिए आपको असली लग रहा है क्योंकि आपने इतनी ज्यादा साफ सफाइयां की है, तो अब दिमाग की ट्रेनिंग हो गई है, दिमाग की प्रोग्रामिंग हो गई है, पैटर्न बन गए हैं।
जी। जी।
हाँ, तो दिमाग नकली को ही असली मान लिया तो अब नकली को ही असली मानेगा। अब कहोगे कि असली है तो वो कहेगा ना, तेरे बाप का राज है, इतने दिन तो पहले मेरे को ये समझा रहा था कि भाई ये गंदा होता है, आज ये जोधपुरिया के चक्कर में आके कहता है साफ होता है, कहता तेरी नहीं चलेगी, अब मेरी चलेगी। इसलिए आपकी वो मानने से मना करेगा मन, क्योंकि पुराना डेटा तो उसमें ये पड़ा हुआ है ना गंदगी वाला, तो वो पुराने के आधार पर काम करता है, नए के आधार पर नहीं चल रहा। अब पुराने को डिलीट करना पड़ेगा, फिर जाकर के मेरी बात को 100% वो मानेगा। पुराना डेटा तो पड़ा हुआ है ना मन में, ये तो आज जाना है ना आपने, इतने दिनों से कचरा इकट्ठा किया है वो, उसको तो आग लगानी पड़ेगी, जलाना तो पड़ेगा ना।
जी।
तो अब जलाने की तरफ चलते हैं। तो सी से बी ठीक करने की कोशिश आप करते थे, तो इससे संबंधित एक मैं प्रोग्रामिंग से संबंधित एक छोटी सी बात और बता दूं कि एक बार एक पशु व्यापारी मेले में गया। उसने मेले से एक बकरी खरीदी। उस मेले के आसपास 3 ठग भी रहते थे। तीनों ठगों ने प्लान बनाया कि इस व्यापारी से बकरी को ठगना है, और बकरी को भी ऐसे ठगना है कि इस व्यापारी को पता भी ना चले। दिमाग से ठगेंगे, जोर जबरदस्ती करके ठग लेंगे तो कोई ठगना नहीं हुआ, लेकिन ये खुद ही ठगा जाए और इसको पता भी ना चले तो वो असली ठगी है ना।
जी।
हाँ, तो अब उन ठगों ने प्लान बना लिया। तीनों अलग अलग जगह पर खड़े हो गए। सबसे पहले एक ठग मिला व्यापारी को और कहता, अरे व्यापारी, तूने ये कुत्ता कहां से लिया?
तो कुत्ता बड़ा खराब है। तो वो व्यापारी कहता अरे ये कुत्ता नहीं है, ये बकरी है, मैंने मेले से लिए। तो वो ठग कहता अरे है तो कुत्ता ही, अब तेरे को बकरी लग रही है तो क्या करूं, चला गया। अब थोड़ी दूर गया तो दूसरा ठग मिल गया। अब दूसरा ठग कहता अरे व्यापारी तूने ये कुत्ता कंधे पर क्यों लाद रखा है, ये तो बहुत घटिया कुत्ता है, कोई फायदा नहीं है इसका। तो वो व्यापारी कहता अरे ये बकरी है, कुत्ता नहीं है, मैंने मेले से ली है। वो व्यापारी कहता क्या, वो ठग कहता क्या जमाना आ गया है, लोग कुत्तों को ही बकरी मान के लिए फिरते हैं। इतना कह के निकल गया। तो इस बार व्यापारी के मन में शक आ गया, यार माजरा क्या है, है तो ये बकरी लेकिन कुत्ता कैसे लग रही है। तो ये सोचते सोचते वो थोड़ी दूर ही गया कि तीसरा ठग मिल गया। अब तीसरा ठग कहता अरे व्यापारी ये कुत्ता घटिया सा कहां से ले आए, अरे ये तो मालिक को ही खा जाता है। इतना सुना उसने और उसने बकरी को मारा फेंक करके, कहता ये तो है तो कोई भूत प्रेत जो है तो कुत्ता लेकिन मेरे को बकरी लग रहा है। वो छोड़ के भाग गया। अब भाग गया तो ठग तीनों इकट्ठे हुए और बकरी को उठाया और चलते बने। इससे क्या सीखे, क्या पता चला?
तो दूसरों के कहने से नहीं।
लेकिन उसने तो माना ना, ऐसा ही मन है कि 100 बार अगर झूठ को बोला जाए तो वो सच लगने लग जाता है।
सच
तो आपने इस झूठ को कितनी बार बोला होगा खुद से?
लगभग 3 महीने।
हाँ, 1000 2 लाख बार बोला होगा, इसीलिए अब वो सच लग रहा है, इसलिए वो असली लग रहा है। क्या समझे?
यही जो मैंने मान लिया था इतने दिनों से, वही गलत था।
हाँ, तो ऐसे ही मान मान के तो हम बहुत सी धारणाओं में जी रहे हैं, हम बहुत सी चीजों को माने ही बैठे हैं आज तक। लगभग 99.99% लोगों के मन में धारणाएं हैं। हम हिंदू, हमें बचपन से सीखने को मिला तो हमने मान लिया कि हम हिंदू हैं। <laughs> हम तो हैं तो इंसान हैं। बताइए कोई लेना देना है हमारा हिंदुत्व से?
नहीं।
है तो बंदे ही हैं। कोई अंग्रेज मान लेता है, कोई ईसाई मान लेता है, कोई मुस्लिम मान लेता है, तो हमने माना ही हुआ है और कुछ भी नहीं है। हम फला जाति के, किसी ने अपना जाति, तो ये सारी चीजें धारणाएं तो हैं। ऐसी धारणाएं बहुत सी हैं, काल्पनिक धारणाएं हजारों हैं इस मन के अंदर। हम रियलिटी में नहीं जीते, धारणाओं में जीते हैं। बचपन से माँ ने बता दिया, अब माँ एक बच्चे को सिखा दे कि भाई कुएं में भूत है भूत है, तो बच्चा डरने लग जाएगा ना।
जी।
वो कुएं के पास जाएगा?
नहीं।
नहीं जाएगा, क्योंकि उसके मन में धारणा बैठ गई। ऐसे ही आपके मन में ये धारणा बैठी हुई है, इसीलिए आपको क्या लग रहा है?
गंदा।
हाँ, तो क्या समझे आप?
बस वो धारणा को निकालना है जो बैठा बैठा हुआ है, जो डिलीट करना है पूरा दिमाग से।
हाँ, तो अब सामना करना है, फिर निकल जाएगी। तो सी से अब ये समझ गए कि ये इसलिए असली लगता है क्योंकि 1000 बार आपने मन को ये बता दिया है कि ये गंदा होता है। तो आज हमने बता दिया भी ये साफ होता है, लेकिन मन नहीं मानेगा। मन कहेगा ना, पहले बताया वो क्या, पहले बताया उसकी कोई वैल्यू ही नहीं। ऐसे तेरी मर्जी चलेगी कि कभी कहेगा गंदा है और मैं गंदा मान लूंगा, कहीं कहेगा साफ है साफ मान लूंगा, मैं तो मानने में ही रहूंगा, मैं अपनी कब चलाऊंगा। तो मन कहेगा ना, अब तो पुराने से ही चलेगा, अब नया नहीं, अब पुराना डाटा ही ठीक है। तो इसीलिए वो पुराने के आधार पर चलता है, नया एकदम से लेगा नहीं। अब दूसरा तरीका अपनाएंगे नया लेने के लिए, क्योंकि ये चेतन मन को तो पता लग गया कि ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन अनकॉन्शियस माइंड में तो अभी भी वही पड़ा हुआ है।
जी।
अचेतन मन नहीं माना ना अभी, चेतन मन को तो मान लिया, पता लग गया ना, अब आपको पता लग गया, लेकिन वर्षों पुराना जो डाटा अंदर बैठा हुआ है अचेतन मन में, वो जब तक नहीं डिलीट होगा तब तक ये ऊपर वाले मन की भी नहीं चलने वाली है।
नहीं। जी। नहीं।
क्योंकि जब वॉशरूम में जाते हो फिर किसी की नहीं चलती, फिर वो वही चलती है जो पुराना डाटा है, है ना।
जी।
हाँ, तो अब उस पे आते हैं। तो सी, आपने अब ये गलती नहीं करनी, डी से सी को ठीक करना ही नहीं, क्योंकि अगर आपने धोने से, अवॉइड करने से इसको कम करने की कोशिश की तो और फंस जाओगे। और सी से बी को ठीक नहीं कर सकते। आप ये सोचते थे ना कि जो गंदगी वाला विचार जो फंस गया है ये अब हट जाएगा, सफाई कर ली और पाप, अब मैं शुद्ध हूं और अब गंदगी नहीं फैलेगी, ये खतरा हटा तो ये विचार हट जाएगा, ऐसा ही सोचते थे। हट तो जाता था लेकिन फिर से ये रिपीटेड हो जाता, बार बार आता है। तो सी से बी ठीक नहीं होता और बी से ए भी ठीक नहीं होता। आपने यही सोचा था ना कि फिर वॉशरूम में जो खतरा है वो हट जाएगा अगर ये सारा झमेला कर लिया, लेकिन ये खतरा बढ़ जाएगा, फिर वीर्य का विचार आते ही गंदगी लगने लग जाएगी, पेशाब का ख्याल ही बार बार आने लग जाएगा। फिर आप रोक रहे हो पेशाब को, लेकिन मन में पेशाब होना शुरू हो जाएगा। मन हमेशा कहेगा पेशाब आ रहा है, पेशाब आ रहा है, मन में विचार फंस जाएगा ना। तो ये ट्रिगर ऐड होते जाएंगे, कभी पेशाब का आ जाएगा, कभी टॉयलेट का आ जाएगा, कभी कोई किसी का कंडोम देख लोगे तब आ जाएगा, कभी किसी का कंडोम देखते ही शुरू हो जाएगी चीजें। तो ट्रिगर इसमें ऐड हो जाएंगे अगर आपने इस रास्ते से ठीक करने की कोशिश की तो। क्या समझ में आया?
वही कि इसका सॉल्यूशन यही है कि सही करने के लिए जो डाटा भरा हुआ दिमाग में पुराना, उसको हटाना होगा दिमाग से।
हाँ, तो अब आपने समझ लिया, इस दिशा से आप नहीं जाओगे, जो आज तक कर रहे थे वो नहीं करोगे।
जी।
अब दिशा बदलनी है हमने, अब ए से डी की तरफ जाना है। वो कैसे जाना है? जैसे आपको दिल्ली जाना है और आप यहां हो और आप इधर चले गए पाकिस्तान में, और पाकिस्तान में जाके पता लगा लाहौर जा करके कि अरे अरे मैं तो, कोई किसी ने बताया कि अरे ये दिल्ली नहीं है लाहौर है। तो अब आपके पास फिर 3 ऑप्शन है वहां पर, या तो वहीं बैठ के रोते रहो, किस्मत को रोते रहो, या फिर आगे निकल जाओ अफगानिस्तान की तरफ कि चलते जाएंगे कभी तो पहुंचेंगे, या फिर वापस आके दिल्ली आ जाओ। बताओ आपको कौन सा रास्ता ठीक लगता है इनमें से?
वापस।
वापस आना। वापस आना होगा तो फिर जितनी यात्रा तय की है वो सारी वापस आना होगा। तो यही सेम बात इसमें लागू होती है OCD में। OCD में भी अब आपके पास 3 रास्ते हैं, ठीक है, ठीक होने 3 रास्ते हैं, 3 चॉइसेस हैं, जिसमें एक तो है ऑब्सेशनल चॉइस कि जो विचार आते हैं उसी के हिसाब से चलते रहो, ऑब्सेशन के हिसाब से, तो इससे क्या है और ज्यादा बीमार होते जाओगे, ठीक है। और तीसरा है नॉन ऑब्सेशनल चॉइस कि विचार आते हैं उनको आप सच मानते ही नहीं हो और अपना आप करते रहते हो, रोते रहते हो, कुछ भी नहीं कर रहे, रो रहे हो बस कि अरे मैं तो OCD में फंसा हुआ हूं, मैं तो ठीक ही नहीं हो रहा, रोते रहते हो ना किस्मत को।
जी।
तो इससे क्या है कि रोना बचेगा। और तीसरा रास्ता है एंटी ऑब्सेशनल चॉइस कि आप उल्टा करते हो, तो जो वीर्य की गंदगी लगती है कि दरवाजे के छू ना जाऊं या हाथ ना लगा दूं, तो धक्के से हाथ लगाते हो, वीर्य हाथ में लेते हो, दरवाजे पे भी हाथ लगाते हो, सारी जगह पर सभी लोगों को वीर्य बांटते रहते हो। लोग तो प्रसाद बांटते हैं, आप कहते हो ये लो वीर्य वाला हाथ ही बांट रहे हैं सबको। विचार आया उसी वक्त शुरू हो गए, तो विचार का उल्टा करते हो, उल्टा काम करने लगे सारा ही, तो इससे क्या हो जाओगे, ठीक हो जाओगे। तो अब आपको कौन सा रास्ता ठीक लगता है इसमें से?
Anti obsessional.
है एंटी ऑब्सेशनल, तो फिर उल्टा करना पड़ेगा सारा कुछ।
जी।
रेडी हो? तो इससे आप ठीक हो जाओगे कुछ ही दिनों में। इसी से सारी उम्र और ज्यादा बीमार होते रहोगे, इससे रोते रहोगे, ठीक है। चलो, आपने अब चुनाव किया है एंटी ऑब्सेशनल का, तो लॉक कर दें एंटी ऑब्सेशनल को, लॉक कर दें।
जी। जी।
किसी से कोई हेल्पलाइन मांगनी हो, फोन करना हो, अभी मौका है।
<laughs> नहीं।
<laughs> लॉक करने से पहले फिर भी कोई हेल्प लेना चाहते हो किसी की, कोई नंबर डायल करना?
नहीं।
<laughs> चलो अब देखते हैं इनका अगला नंबर क्या आता है। इन्होंने चुनाव कर लिया है एंटी ऑब्सेशनल का, तो अब देखते हैं कि इनके मन में कितना डाटा है, कितनी आपने उल्टी दिशा तय कर ली है, कितनी उल्टी दिशा में आगे बढ़ गए हो, फिर भी वापस आओगे ना। जैसे आपने दिल्ली से कितनी गलत दिशा में दूरी तय कर ली है, वो पहले देखनी होगी ना कि आपने 1000 किलोमीटर तय की है, 200 किलोमीटर या 2 किलोमीटर, वो देखते हैं पहले भी आपने उल्टा चलना कितना का है।
तो ये है हमारा माइंड और ये है इसकी स्पीड। मन की स्पीड स्लो होना अर्थात दुख, चिंता, घबराहट, और मन की स्पीड फास्ट होना आनंद, मस्ती। और मन की स्पीड स्लो होती है डेटा से, ठीक है। ये टाइम एंड स्पेस में है। आपने कोर्स नहीं खरीदा ना गीता का, देखा नहीं, इसलिए ये कंसेप्ट पूरा भी नहीं क्लियर होगा।
जी।
जाते ही वो एक बार गीता कोर्स जरूर देखना, उसमें टाइम एंड स्पेस में ये सारा क्लियर हो जाएगा। तो इसकी स्पीड स्लो होती है डेटा से। अब डेटा हमारे मन में कहां से आता है? बचपन से। सबसे पहले घर वाले हमारे मन में डाटा डालते हैं, उसके बाद स्कूल वाले डाटा डालते हैं कि तू कमजोर है, तू पास नहीं हो सकता, कामयाब नहीं हो सकता, तेरे साथी आगे बढ़ गए, ये वो डाटा डालते रहते हैं। उसके बाद धर्म डाटा डालता है, पाप ये, पुण्य ये, लड़के की तरफ देखना पाप है, सबको अपनी बहनें मानो, भाई सबको बहनें ही मान लेंगे तो फिर जनसंख्या का क्या होगा? ब्रह्म कुमारी वाले है ना, जैसे मुझे कुछ लोग कहते हैं वीडियो में भी, कुछ जो मेरा खैर मकदम चाहते हैं वो कहते हैं भी किसी संस्था का नाम ना लिया करो पब्लिकली, तो क्योंकि वे लोग भी देखने वाले होते हैं वीडियो, लेकिन मैं ले ही लेता हूँ कि वो कर रहे हैं गलत, तो आपा क्यों बख्शे उनको। सीधा सीधा बता देता हूँ भी, वो बना देते हैं ना बहन भाई, सबको बहन भाई समझो, वो डाटा ही डाल रहे हैं ना, तो वही घर के घर बर्बाद हो जाते हैं। बहुत सी संस्थाओं वाले, किसका एक का नाम लेंगे, ऐसे किसी का नाम और नहीं, समझदार इंसान को इशारा ही काफी होता है। तो उसके बाद धर्म गुरुओं ने डाटा डाला, जो ये यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं, लगभग 95% नकली ढोंगी बंदे हैं, जो काला पीला चोला यहाँ पर ऐसे लगा करके करता है, वो सारा नकली है, नकली है, नकली सौदा है, कचरा डाल रहे हैं वो सारे, कोई धर्म के नाम पर, कोई किसी के नाम पर, सबने कचरा डाला है। तो इससे क्या है कि मन हो गया फुल। आपके मन में कचरा कहां से आया, डाटा कहां से आया?
वही जो
अच्छा, पाप वाला तो वीडियो से आया और वीर्य वाला भी उसी से आया ना। हम ये दोनों एक डाटा एक साथ आए थे, एक ही वीडियो से आए क्या, पाप का और वीर्य का?
अभी नहीं, वीर का तो पहले से।
अच्छा, वीर्य का कब से आया, तो वो किसने डाला डाटा?
वही सर, वो तो अपने मन से ही आया।
ऐसे मन से कैसे आ जाएगा? ऐसे नहीं आता मन से। अगर आपको बचपन से जंगल में छोड़ दिया गया होता तो क्या आपके मन में डाटा आता? तो फिर कैसे कह सकते हो मन से आया? सुना होगा, किसी ने कहा होगा तभी आता है।
हाँ, वो ऐसे जब मैंने छोड़ दिया मास्टरबेट वगैरह करना, घबराहट होने लगी तो मैंने बहुत सारे साइट वाइट का सहायता लिया, तो उसी की साइड में से ही आया।
घबराहट भी इसीलिए हुई कि ये कुछ गलत है, क्योंकि ये भी डाटा था ना कि मास्टरबेशन करना पाप है, गलत है, इसलिए आपने घबरा करके छोड़ा।
जी।
मास्टरबेशन करना कोई पाप नहीं है, ये करना चाहिए, सही चीज है, मसाज है। जैसे अगर आप इस हाथ से काम ही ना लेंगे तो ये हाथ की जो सारी नाड़ियां हैं वो मर जाएंगी ना, बेकार हो जाएगा। ऐसे ही इसकी मसाज अगर समय समय पर नहीं हुई तो ये खराब हो जाएगा। मास्टरबेशन करना अच्छी बात है, वीर्य निकालना अच्छी बात है। अगर वो सड़ जाएगा, खराब ही हो जाएगा, उसने खराब ही होना, और क्या, उसका कोई अचार थोड़ी ना डालना है। आप रोक लोगे फिर क्या होगा? <laughs> बताइए। पानी को आप रोक लेते हैं तो वो सड़ने लग जाता है ना, पानी तो बहता हुआ ही साफ रहता है ना, वैसे ही वीर्य बनता रहे, निकलता रहे, ठीक रहता है। तो कम से कम हफ्ते में एक बार तो कर लिया करो, या कभी ना मन करे तो मत किया करो, क्योंकि ये ऐसा है ना कि अगर नहीं करोगे और विचार आ रहे हैं, इमेजेस आ रही हैं, तो फिर नाइट फॉल हो जाएगा, फिर अपने आप ही वो ओवरफ्लो हो जाएगा, फिर सपने भी आएंगे, ध्यान भी भटकाव होगा, नींद भी कम आती है। अगर आपका पढ़ाई में मन लगता है, पढ़ाई में रुचि है, तो फिर इसकी तरफ ध्यान ही नहीं जाएगा, फिर ना करो चाहे। लेकिन ये मैं हफ्ते का बता रहा हूं, ये कोई यूनिवर्सल डेफिनेशन नहीं है, करना ही करना चाहिए। किसी के लिए ठीक है, किसी के लिए नहीं, वो आपको ही डिसाइड करना है। लेकिन मैं ये बता रहा हूं कि हो जाए तो कोई बीमारी नहीं है, मास्टरबेशन करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अति करते हो वो बीमारी है। भी एक ही दिन में लगे पड़े हो सारा दिन, 2 बार 4 बार, वो बीमारी बन सकती है। वो फिर आपकी कंपल्शन की बीमारी है, फिर आप आदतन हो गए हो, वो एडिक्ट बोलते हैं उसे, वो एडिक्शन है। क्या समझे?
वही जो
हम्म
गलत डाटा जो आया सब चारों तरफ से आया, तो मैंने मान लिया क्योंकि ऐसा कुछ था नहीं।
हम्म हम्म
और ये मास्टरबेट करना गलत बात कोई नहीं है।
हाँ, सारे करते हैं, कोई ऐसा नहीं होगा जो नहीं करता, वो या तो नपुंसक है या नामर्द है।
जी। <chuckles> जी।
हाँ, उसका बंदे का खड़ा ही नहीं होता तो क्या करेगा? <laughs> अब जब वो डिप्रेशन का मरीज है, क्योंकि किसी को देख करके उसके मन में आता ही नहीं है, तो बेचारा नामर्द है, नपुंसक है, तो उस वो जो वीडियो बनाते हैं ज्यादातर कहते हैं ना कि ये गलत है, ये नहीं करना चाहिए, वो नपुंसक होते हैं ज्यादातर। <laughs> तो नपुंसकों की बात सुनोगे तो वही मर्दानगी से हाथ धो बैठोगे। तो इसलिए आपको मर्दों की बात सुननी है,
जी।
ठीक है? क्या समझे?
वो तो गलत बातें नहीं सुननी है जो गलत लोग बता रहे हैं।
हाँ
सही बातें जो हैं वो माननी है उसको।
हाँ, तो लग रहा है कि कुछ फर्क पड़ रहा है।
जी।
हाँ, तो ये आप समझ गए। तो ये डाटा था आपके मन में, इस डाटा ने, ये डाटा इतना बढ़ गया कि इसने फिर बीमारी का रूप ले लिया। ये हद से ज्यादा जब डाटा बढ़ जाता है तो वो बीमारी पैदा कर देता है। ये डाटा सबके अंदर ही है, मास्टरबेशन गलत है अभी तो सबके अंदर, क्या 80% लोगों के मन में, लेकिन उनके मन में बीमारी नहीं है। क्योंकि वो क्या है कि बहुत से लोग तो क्या करते हैं, आपको मैं बताता हूँ कि वीर्य को हाथ में ले मास्टरबेशन किया, फिर नहा लेते हैं, धो लेते हैं, इतना ही करते हैं, ज्यादा नहीं। बाकी टाइम पे वो नॉर्मल रहते हैं, तो उनकी बीमारी उग्र रूप धारण नहीं करती है, वो चलती रहती है। या कुछ लोग फिजिकल रिलेशन बना लेते हैं और फिर नहा लेते हैं, और फिजिकल रिलेशन में भी वो अंगों को छूते ही नहीं है। कुछ तो ऐसे होते हैं महामूर्ति, रिलेशन बना लेंगे छुएंगे ही नहीं। और कुछ है जो ओरल भी नहीं करते हैं, ओरल सेक्स ही नहीं करते हैं। वैसे ही अपने ज्यादातर हिंदू धर्म वाले नहीं करते हैं, वो सेक्स का असली मजा लेते ही नहीं। तो आप देखो ओरल सेक्स लगभग जो बाहर की लड़कियां हैं या जो सेक्स के प्रति खुली हुई लड़कियां वो करती हैं, तो उनके मन मुंह में तो वीर्य जाता है, तो अगर उनको गंदा लगता होता तो
नहीं करते।
हाँ, लेकिन जिनको लगता है वो तो करती नहीं है, वो तो भाई सेक्स का मजा भी नहीं लेती है, वो बस ऐसे ही फॉर्मेलिटी है। जैसे आप पानी पीते हैं तो मजा आता है ना, प्यास शांत होती है। अगर ऐसे ही पी लें बस मजा आ ही नहीं रहा तो कैसे पी लें, तो कोई फायदा हुआ? हाँ, तो ऐसे ही कुछ लोग हैं <laughs> तो ऐसे है महापुरुष जो इस एक्टिविटी को करते हैं आधे अधूरे मन से, तो वो चलो उनका जीवन है, कुछ भी हो। तो जिनके पास भी ये गंदगी वाला डाटा है वो खुल के नहीं जी सकता, ना सेक्सुअल लाइफ खुल के जी सकता, ना सोशल लाइफ। भाई फंसता जरूर है, लेकिन वो OCD के शिकार नहीं कह सकते, क्योंकि उससे उनकी लाइफ में कोई ज्यादा इफेक्ट नहीं आ रहा है। बस सेक्सुअल लाइफ ही खराब है, बाकी सब कुछ उनका नॉर्मल है। या जब लड़कियां गंदा मानती है इसे, या वीर्य कहीं गिर गया रात को बेड पर तो चदरें धो देती है, वो भी OCD में चली जाती हैं। <laughs> तो इसीलिए ये डेटा ही बीमारी पैदा करता है। तो इस डेटा ने अब आपकी ये सारी बीमारी पैदा कर दी। तो ये डेटा इसमें पहले था, फिर इस बीमारी ने इसमें मन में डेटा डालना स्टार्ट कर दिया। अब क्या है कि जो ये डाटा था ना, जो धर्म ने दिया, लोगों ने दिया, वो तो मैंने डिलीट कर दिया बातों ने, लेकिन जो बीमारी ने डाटा इसमें डाला है वो ऐसे डिलीट नहीं होगा, वो बचा हुआ है। बाकी डिलीट हो गया आपके मन से सारा, लेकिन बीमारी वाला डाटा अभी भी है। जो लोगों ने दिया वो तो डिलीट हो गया, हो गया ना क्लियर, लेकिन ये डाटा बीमारी का भी बचा है।
जी।
जो आपने कम पानी पी के डाटा इकट्ठा किए, भी अवॉइड करने से डाटा इसमें ऐड होता है। जितना अवॉइड करोगे उससे डाटा ऐड होगा, और जितनी डूइंग करोगे उससे भी डाटा ऐड होता जाएगा, और जितना आप डर को सच मानोगे उससे भी डाटा ऐड होगा, और जितना इस विचार को इंपॉर्टेंस दोगे, ऑब्सेशन को, उससे भी डाटा ऐड होगा।
ऐड ऐड
तो OCD के अंदर ये 4 रास्ते हैं जहां से डाटा ऐड होता रहता है। क्या समझे?
वही कि जितना ज़्यादा हम इस पे ध्यान देंगे उतना ज़्यादा ऐड ऐड होगा डाटा, उसमें बढ़ता जाएगा और परेशानी।
हाँ हाँ हाँ, बैटरी चार्ज लगा दी, फुल है, फुल है, ठीक।
हम्म।
हाँ, तो अब देखो इनसे डाटा ही तो रोज रोज डाल रहे हो आप, डाटा ही डाला है ना रोज रोज। अब देखो ये डाटा कितना है आपके पास। अब आप कम पानी कितने दिनों से पी रहे हो, कितने महीनों से,
वही लगभग 3-4 महीनों से।
और दिन में कितनी बार कम पानी पीते हो?
वही मतलब दिन में सुबह पी लिया एक बार, दोपहर में एक गिलास और शाम को बस, रात को
हाँ, तो पीना कितना चाहिए?
कम से कम 5-6 लीटर।
हाँ, पीते कितना हो?
1 लीटर भी नहीं।
1 लीटर भी नहीं, तो 5 गुना कम कर दिया ना। तो आप देखो ये 5 हर बार ऐसा कर रहे हो तो 50 का डाटा आ गया एक दिन में, 50 डाटा इसमें एक दिन में। और कितने महीने से कर रहे हो?
3-4 महीने।
3-4 महीने से मान के चलिए, 100-150 दिन मान के चलिए, कितना हो गया? 150, 50 गुना में 150 कितना हो गया?
7500।
7500 का डाटा इसमें ऐड हो गया, देख लो आप। और ये धोना पोछना ये कितनी बार कर रहे हो?
वही मतलब जब जा रहे हैं बाथरूम पेशाब करने तब लगभग वही 4-5 बार दिन में।
हाँ, 4-5 बार तो वो जाते हो, और 10-15 चीजें धोते होंगे, तो 5-15 ये हो गया।
जी।
और कितना समय लगाते हो?
वही जब पेशाब करने जाते हैं तो आधा घंटा लगभग,
हाँ, गुना में 30 ये हो गया, और
और जब लैट्रिन करने जाते हैं तो उसमें 1 घंटा लगभग।
हाँ ये अलग से वो डबल कर देंगे, और 5-4 बार करते हो, 5 बार करते हो, तो ये कितना डाटा हुआ देखना, इतना।
हम्म। 3 56 15 150, 7500, 7500 5, 7500 5 कितना?
11।
11,250 ये हो गया। रुको एक मिनट, हाँ, और इससे दुगना टाइम उसमें लगाते होंगे नहाने में, तो इसको इसी को कर दो 22,500, तो इसका डबल हो गया, डबल से भी डबल लगाते हो उसमें, तो 22,000 44,000 हो गया ना।
जी। 22,500। 54 45,000।
45,000 डाटा है एक दिन का, 45,000 डाटा एक दिन, 45,000 गुना में करो 150,
45,000 गुणा 150,
हाँ
10 लाख
ये देखो लो 65 लाख, इतना डाटा आपने 4 महीनों में इकट्ठा कर लिया। और ये खतरा भी तब से ही मानते आए हो, ये तो पहले का डाटा और भी शुद्धता का ना, ये 5-6 साल का ही है ना ये डाटा। तो ये दिन में कितनी बार विचार आता है पाप वाला और गंदगी वाला?
वही मतलब जब जाते हैं स्टार्ट करें।
हाँ, तो आता ही रहता है ना, लगता ही रहता है। तो दिन में 50 बार तो ये भी आता है ना, तो 50 बार एक दिन में हो गया। तो कितने सालों से कर रहे हो?
वही जी।
5-6 सालों से। और 5 गुना में 12 कितना हो गया? चलो ऐसा करते हैं, तो ये 30 करना, 50 गुना में 30, 1500 हो गया एक महीने का।
1500।
और 5 गुना में 12, 5 60 गुना में 1500 गुना में 60 देखना,
वही 10,090, 90 है, 90।
तो 90,000 डाटा तो आपके पास ये है खतरे वाला, और इतना किए होगा लाख एक ये मान लेते हैं, ठीक है। अब बताओ टोटल कितना डाटा है आपके पास? एक बहुत डाटा है ना, मेरे को लगता है करोड़ के आसपास चले गए होंगे बहुत थोड़े समय में।
69 लाख 40,000।
चलो 70 लाख मानते हैं, कितनी जीरो होती मेरे को तो ये भी नहीं पता है।
5, एक और रहेगा।
एक और रह गया। अरे आप तो 70 लाख के मालिक हैं।
<laughs>
<laughs> तो बताइए मुझे कितने देने वाले हैं? <laughs> बहुत बड़े अमीर व्यक्ति भी आज सबसे हैं।
हम सोच रहे सभी आपको दे दे पूरा।
अरे।